आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं या आपने कभी भी किसी से सच्चा प्यार किया होगा तो उनकी प्यार की निसानिया कैसी होती है सच्चे प्यार की यानि कि किसी को सच्चा प्यार होने से पहले उनको मैं पताने वाला हूं इस वीडियो को आप अन तक जरूर देखना अगर आपको पसंद आए इस वीडियो को तो जरूर लाइक कीजिए ताकि मुझे पता चले और आपको ऐसी वीडियो देता रहूं आपको उससे पहले और मैं आपको बता दू उससे पहले कि यह कैसे जान सकते है कि सच्चा प्यार है या सिर्फ आकशन तो नहीं है आज हम ऐसे कुछ बाते जानने वाले हैं जिने सच्चे प्यार का आधार माना जाता है अगर आपका प्यार सच्चा है तो आपको भी कभी ना कभी ऐसी बाते जरूर मैसुस हुई होगी अगर आपको नहीं हुई तो अभी वक्ते जान ले सच्चे प्यार को और उसकी खास बात यह है कि वह किसी भी उम्र में हो जाता है तो आइए जानते हैं क्या है सच्चे प्यार की निशानियां मैं अब बात करूँगा सबसे पहली निशानी के बारे में दोस्तो सभी लोगों को किसी ना किसी व्यक्ति के साथ प्यार जरूर होता है और हम जिस व्यक्ति पर प्यार करने लगते हैं तब हम इस व्यक्ति की सारी बाते मानने लगते हैं यह है पहली प्यार की निशानी यानि कि अगर आप फ्रेंड हो और उसके बीच में प् अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं और उनका दो दिन तक फौन नहीं आए और कुछ भी खबर नहीं आए उनकी तो आप बहुती ज्यादा अफसेट हो जाते हैं और आप उनके बारे में जानने की कोशिस करते हैं यब भी सच्चे प्यार के निशानी मानी जाती हैं आपके आसपास बहुत सारी चीजे होती है मगर आपके विचारों और आपके ख्यालों में सिर्फ एक ही चेहरा दिखता है ऐसा हुआ है तो आप यह समझ ले कि आपकी ये सच्चे प्यार की निशानी मानी जाती है अब बात करते हैं चौथी निशानी के बारे में आपके साथ ऐसा हुआ है कभी आप कोई भी गाना सुनते है तो आपको सिर्फ उसकी याद आती है और आपको यह लगता है कि गाने का हर सब्द आपको ध्यान में रखकर ही लिखा गया हो तो ये भी सच्चे प्यार की निशानी मानी जाती है अब हम बात करते हैं पांचमी निशानी के बारे में आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपके भी जगडे कितने भी हुए है लेकिन अंत में आप सारी बातों को भूल जाते है और साथ में फिर से अच्छे तरह से रहना सुरू कर देते है ये भी सच्चे प्यार की निशानी मानी जाती है अब बात करते हैं छटी निशानी के बारे में आपको अगर किसी भी व्यक्ति की बुराई भी अच्छी नहीं लगती है तो समझ लिजे कि ये भी सच्चे प्यार की निशानी मानी जाती है और उसकी गलतियों में भी आपको प्यार दिखता है अब बात करते हैं साथमी निसानी के बारे में आपको कभी भी ऐसा हुआ है कि किसी की गैर मौजुदगी में आप अपने आपको अकेला मैसस करते है या भी सच्चे प्यार की निसानी मानी जाती है अब बात करते हैं आठमी निसानी के बारे में जब प्यार होने जाने के बाद आप अपनी सारी बात एक दूसरे के साथ सेर करते है आप आज क्या कर रहे हो और आपने क्या क्या किया है यह सब बाते आप उसको सेर करने लगते हो ये भी सच्चे प्यार के निशानी मानी जाती है अब हम बात करते हैं नौमी निशानी के बारे में अगर आप किसी को देख कर सर्मा जाते है तो ये भी सच्चे प्यार के निशानी मानी जाती है अब हम बात करते हैं दसमी निशानी के बारे में अगर वह व्यक्ति उदास हो जाए तो आपको भी थोड़ा भी बहुत ज़्यादा बुरा लगता है तो समझ लीजिए ये सच्चे प्यार के निशानी है जैसे कि अगर उस समय आप चाहते हैं कि किसी भी करके उनके सारे दुख दूर करे अब हम बात करते हैं अग्यार में निशानी के बारे में आप जिस भी व्यक्ति को सच्चा प्यार करते हैं उनकी बुराई आप बरदास नहीं कर सकते या भी सच्चे प्यार के निशानी माने जाती है अब हम बात करते हैं बार में निशानी के बारे में अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो उनका नाम सुनते ही आपके चेरे पर खुसी आ जाती है या भी प्यार के निशानी मानी जाती है अब हम बात करते हैं तेरी मी निशानी के बारे में अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो उनके बारे में बूरे विचार आपको नहीं आते उनके बारे में आपको हमेजा अच्छे विचार आना सुरू हो जाते हैं अब हम बात करते हैं चौद मी निशानी के बारे में अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो उनके लिए आप कभी भी अपने पैसों के बारे में नहीं सोचते यह भी एक सच्चे प्यार के निशानी मानी जाती है अब हम आखिर में पंदर मी निशानी के बारे में बात करते हैं अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो आप सुबह उठते हैं तो उनको ही याद करते हैं और आप कहीं भी जाना चाते हैं तो उनके बीना जाना आपको अच्छा नहीं लगता तो यह भी सच्चे प्यार की निसानी मानी जाती है तो दोस्तो मैंने आपको पंदर सच्चे प्यार की निसानी के बारे में बताया है तो आप अगर किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और हमें कमेंट करके जरूर बताए कि आपको उन में से कौन से प्यार की नीशानी महसुस हुई है और आप हमें जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल न्यूनूस के हिंदी को रेट बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल का बटन जरूर दबा द जरूर कि जरूर कि बटन बटना चाहते हैं जरूर कर दो सकता हैं जरूर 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 कि जरूर अन्यूर के जरूर चैनल पर देंदाब